हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? Very welcome to our channel that is CAREER WAVE। मेरा नाम है Satyendra Pathak और हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं सबसे महत्वपूर्ण स्टेप जो होता है एग्जाम, अ, किसी एग्जाम के, के लिए, तैयारी के लिए, क्वालिफाई करने के लिए। ध्यान रखें आपके एग्जाम में महज 11 दिन या 10 दिन रह चु-, 9 दिन रह चुके हैं एक्चुअली आज अगर देखा जाए तो। तो हम लोग 10 डेज स्ट्रेटजी या 1 वीक स्ट्रेटजी लेकर चल रहे हैं, यानी कि हम एक तरीके से आपको बताएंगे कौन सा टॉपिक आपका महत्वपूर्ण है, किस टॉपिक से कितने नंबर्स मार्क्स आते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण लेक्चर आज का रहने वाला है। जितने लोग जॉब में हैं और उसके साथ में पढ़ाई कर रहे हैं उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, जितने लोग अलग से तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी लेक्चर बहुत ही खासा इंपॉर्टेंस रखने वाला है। तो देखिए हम लोग क्या करेंगे, कंप्लीट सिलेबस का एनालिसिस करेंगे, कहाँ से कितने मार्क्स के आपके नंबर आने वाले हैं, कहाँ से कितने क्वेश्चंस आते हैं, क्या रहता है पेपर का कैरेक्टर और कब और किस तरीके से पेपर की चेकिंग होती है, कौन कौन से सेक्शन से ज़्यादा वेटेज रहते हैं, ये सारी चीज़ें देखेंगे। Mark wise, marks wise topics को हम लोग कैलकुलेट करेंगे, कौन सा टॉपिक से कितना मार्क्स आता है और उसको ज़्यादा प्रायोरिटी लेकर चलेंगे। डिटेल्ड गाइड आपको देने की कोशिश करेंगे। चलिए पहले पे आते हैं। अगर पेपर के नेचर की बात करें तो 2 घंटे का आपका पेपर होगा, ड्यूरेशन 120 मिनट का रहेगा और मार्क्स भी 120 मिनट के रहेंगे। कैलकुलेटर अलाउड नहीं है, काफ़ी लोगों ने हमसे पूछा है। और ध्यान रखें कि इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। क्या है? कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। That means कि आपको क्या करना है, सारे के सारे पेपर अटेम्प्ट करने हैं, कंप्लीट पेपर आपको अटेम्प्ट करके चलना है, because there is no negative markings. ध्यान रखें। दो पार्ट होंगे, दो सेक्शन में आपका पेपर बटा होगा। टोटल 120 मार्क का है, यानी कि 60-60 पार्ट में बटा रहेगा। 50-50 परसेंटेज का वेटेज रहता है। 50% आपका नॉन टेक्निकल आता है, 50% आपका टेक्निकल सेक्शन आएगा। क्लियर हो गई बात? नॉन टेक्निकल में जीएस या जीए जिसे आप कह सकते हैं 10 मार्क्स के आएंगे। मैथ्स जो होगा वो 15 नंबर का रहेगा, इंग्लिश आपकी 20 नंबर की रहेगी, रीजनिंग 15 मार्क्स के रहेंगे। ये सब आप लोग पहले से जानते हैं। वैसे पार्ट बी यानी कि टेक्निकल सेक्शन में बात करें तो physics और मैथमेटिक्स है, you already know that कि 30-30 मार्क्स के दोनों क्वेश्चंस, दोनों सेक्शंस आते हैं। ठीक है, ये देखिए हमने दिखा रखा है कि कैसे कैसे है, हमने नोटिफिकेशन को शेयर कर रखा है यहाँ पे आप देख सकते हैं और देखा, दिखा दिया हमने। और ये भी बता दें कि आपका इवेल्युएशन अगर पार्ट 1 में आप क्वालिफाई होते हैं तभी पार्ट बी महत्वपूर्ण रखता है, महत्व रखता है। तो पार्ट 1 का नंबर यानी नॉन टेक्निकल सेक्शन भी काफ़ी महत्वपूर्ण है आपके लिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, कौन से चैप्टर से और क्या-क्या करेक्टर रहेगा, कितने क्वेश्चंस रहेंगे, ये चीज़। और यहाँ पे देखिए कुछ टॉपिक्स इन्होंने दिए हैं इस वाले लेटेस्ट सिलेबस में, खास करके जैसे लॉज ऑफ मोशन वगैरह दे दिए, यानी इंटरमीडिएट और हाई स्कूल के कुछ टॉपिक्स को इन्होंने इंक्लूड कर लिया है और स्पेसिफाई कर दिया है कि ये भी आएंगे। और ध्यान रखें हर बार सिलेबस लगभग ऐसे ही रहता था और हर बार इन्होंने टॉपिक्स ऐसे ही दे रखे थे, लगभग एक दो टॉपिक्स बदले हैं, लेकिन पेपर जो आता है वो ग्रेजुएशन लेवल का आता है, आप समझ ही चुके होंगे, क्योंकि हम लोगों ने जो सॉल्व किए हैं वो सभी कहीं इंटरमीडिएट के एग्जाम में आपको नहीं दिखेंगे। तो फटाफट से हम लोग स्टार्ट करते हैं आज के क्लास को। <clears throat> मैं मोबाइल साइलेंट, साइलेंट कर दे रहा हूं। चलिए तो नेक्स्ट स्लाइड की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं क्या है। देखिए physics में कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जो महत्वपूर्ण हैं। पहला है ऑप्टिक्स। ऑप्टिक्स जानते हैं हम लोग, स्टार्ट भी कर चुके हैं पढ़ना। इससे 6 टू 7 मार्क्स के क्वेश्चंस आते हैं। Electromagnetism that is EMW की बात करेंगे, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म की, इलेक्ट्रोस्टैटिक और इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म, मैग्नेटिज्म अलग से है, दोनों आते हैं साथ साथ में डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल, ये सारी चीजें भी लोग देखते हैं topic wise.
तो ये भी सेवन मार्क्स के हैं। देखो optics six to seven marks का है और इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म सेवन मार्क्स का है, तो ये दोनों अकेले अकेले मिलकर काफ़ी पार्ट, काफ़ी बड़ा पार्ट कवर कर रहे हैं। क्या बात आपको समझ में आ रही है? नेक्स्ट पे चलते हैं मॉडर्न physics. मॉडर्न physics जैसे कि अगर आप बात करें एक्सरेज वगैरह की, ठीक है, अभी आगे स्लाइड में हम लोग डिस्कस करेंगे क्या क्या है। डी ब्रॉगली वेव की बात कर लें, न्यूक्लियर physics की बात कर लें, या मॉडर्न डे एप्लीकेशंस की बात कर लें physics की, वो सभी मॉडर्न physics में आते हैं और ये भी चार नंबर के लगभग फोर मार्क्स तक के क्वेश्चंस को कवर करता है। थर्मोडायनेमिक्स तीन से चार मार्क्स होते हैं, कम्युनिकेशन और मटेरियल्स एक से दो मार्क्स के आते हैं। अल्ट्रासाउंड से पिछले बार वाले पेपर में और तीनों के तीनों शिफ्ट में ध्यान रखें, अल्ट्रासाउंड में यानी जो उनतीस तीस नवंबर को पेपर हुआ था लास्ट ईयर, मतलब 2018 में, उसमें इससे दो दो क्वेश्चन लगभग हर सेट में थे, तो इसको भी हम लोग कैरी कवर करके चलेंगे, टू मार्क्स मान के चलेंगे, ये भी क्लियर है। ऑप्टिक्स में देखो पहली बात तो है बेसिक्स। बेसिक्स में यानी कि लाइट का कैरेक्टर क्या होता है, कौन सा कैरेक्टर नहीं बदलता, लाइट किस प्रकार की वेव है, that is transverse है, और ट्रांसवर्स वेव का सही कैरेक्टर यानी चेक कैसे करते हैं ट्रांसवर्स है कि नहीं है, तो ध्यान, ध्यान रखेंगे पोलराइजेशन इफेक्ट से। यानी आप पोलराइजेशन, पोलराइजिंग मटेरियल अगर आप यूज करेंगे तो अगर लाइट पोलराइज हो रही है, कोई वेव अगर पोलराइज हो रही है, that means कि वो ट्रांसवर्स है। ध्यान रखें लॉन्गिट्यूड वेव्स कभी भी पोलराइज नहीं होते, और ये क्वेश्चन आपके पास एग्जाम में आया हुआ था दो हज़ार बारह या चौदह वाले पेपर में है, देख लेंगे। इंटरफेरेंस जिसका पार्ट वन हम लोगों ने रिकॉर्ड किया था, पार्ट टू और पार्ट टू के साथ साथ हम लोग मेगा वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे नेक्स्ट टाइम, क्योंकि समय कम है और पढ़ना ज़्यादा है, तो बहुत ही शॉर्ट में ब्रीफ में हम लोग कवर करेंगे, सारे को सारे को एक ही लेक्चर में निपटाने की कोशिश करेंगे नेक्स्ट टाइम से, ठीक है। तो यहाँ से देखिए न्यूटन रिंग हर बार आता है, एक मार्क्स या दो मार्क्स के पक्का आते हैं, वन टू टू मार्क्स आता है, ध्यान रखेंगे। और दो से तीन नंबर का इंटरफेरेंस हर बार आया है। डिफ्रैक्शन की बात करें तो दो मार्क्स हर बार ये कवर कर रहा है, यानी टर्निंग इफेक्ट वगैरह। देखो ध्यान रखें डिफ्रैक्शन क्या होता है, तो किसी शार्प एज पे लाइट अगर टकराएगी और ये शैडो रीजन में अगर बेंड हो जाए, इसी को हम लोग डिफ्रैक्शन बोलते हैं। किसी भी थिन ग्रेटिंग पे, किसी भी फिल्म से टकरा करके वो बेंड हो जाती है, तो ये बेंडिंग फेनोमेना है। रिफ्लेक्शन में क्या होता था, रिफ्लेक्टिंग सरफेस होता था, यहाँ क्या है, शार्प एज है, ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पे रोटेशनल इफेक्ट यानी किसी सोल्यूशन से कितना लाइट रोटेट होगी, ऐसे ऐसे क्वेश्चंस आए हैं आपके एग्जाम में। लेजर और एसएचएम से एक से दो मार्क्स, अक्सर एक ही मार्क्स वैसे आया है, लेजर से खास करके आया है, एसएचएम से कभी-कभी हमें नहीं लगता, हमने देखा नहीं वैसे एसएचएम, लेकिन सिलेबस में है तो देख ले रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ऑप्टिक्स हम लोगों ने कवर कर लिया, और अगर आपने इतना पढ़ लिया है ध्यान रखें छह से सात नंबर आएंगे, और ध्यान रखें इसमें कभी भी सवाल गलत नहीं होते। अगर एक बार कायदे से आप लेक्चर हमारे अटेंड कर लेंगे तो इसमें कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होते। और देख लीजिए, ध्यान रखिए, अगर आप हमारे साथ बने हुए हैं तो जितने भी लोग हैं आप लोग सभी लोग क्वालिफाई करेंगे, अगर सही से वफादारी से आप फॉलो करेंगे। That means कि क्वालिफाई होने के बाद में आप लोग हमसे ज़रूर मिलेंगे और हमारे साथ में हमारे चैनल पे ज़रूर आएंगे, ठीक है। ये मेरा मतलब कॉन्फिडेंस है, समझिए, क्योंकि मैं जो बता रहा हूँ वो जाहिर सी बात है महत्वपूर्ण है और बहुत ज़रूरी है। लास्ट ईयर हमने भी यही स्ट्रेटजी, पिछली बार वाले एग्जाम में यही स्ट्रेटजी अपना करके हमने टेक्निकल सेक्शन में 55 प्लस स्कोर किया था, ध्यान रखिएगा 55 प्लस मार्क्स थे, तो हल्के मत लीजिए, स्ट्रेटजी बहुत सॉलिड है।
इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म की बात करेंगे, यहाँ से सेवन मार्क्स आएंगे। देखो पहली बात तो मैग्नेटिक मटेरियल में मैग्नेटिक मटेरियल्स क्या होते हैं, उनकी प्रॉपर्टीज क्या होती हैं, हिस्टेरेसिस कर्व क्या होता है, ये सारी चीज़ें होती हैं, इनमें से एक मार्क्स जरूर आएगा। फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन जीरो से थ्री मार्क्स, जैसे कि आपसे बोल देंगे कि मैग्नेटाइजेशन में और मैग्नेटिक इंटेंसिटी में रिलेशन क्या होगा, ठीक है, कोफिशिएंट्स जो होते हैं यानी परमेबिलिटी कोफिशिएंट्स जो होते हैं, ठीक है, उन सब का आपस में क्या रिलेशन होता है, बी एम एच, इन सब का क्या रिलेशन है, ये सारी चीज़ें आपसे पूछ सकते हैं। फॉर्मूला डायरेक्टली आता है, पिछले वाले साल में ध्यान रखें तीन के तीनों पेपर में एक एक फॉर्मूला आया हुआ था, तो एक मार्क पक्के हो गए थे सबके। फेरो, फेरी, पैरा और डाई मैग्नेटिक सब्सटेंस क्या होते हैं, फेरोमैग्नेटिक क्या होता है, फेरी मैग्नेटिक क्या होता है, पैरामैग्नेटिक क्या होता है, डाई मैग्नेटिक क्या होता है, ठीक है। फिर डाई इलेक्ट्रिक मटेरियल्स क्या होते हैं, डाई इलेक्ट्रिक मटेरियल्स पे खास करके आपको पढ़ना है क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, इसको मैं स्टार लगा दे रहा हूं। पीजो इलेक्ट्रिक मटेरियल एक बार आया है तो इसको भी इंपॉर्टेंट है। इलेक्ट्रोस्टैटिक, इलेक्ट्रोस्टैटिक मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है, कि किसी चार्ज से कैसे फोर्स लगते हैं, वो अट्रैक्टिव कब होते हैं, रिपल्सिव कब होते हैं, ऐसे मतलब बेसिक कॉन्सेप्ट टाइप के क्वेश्चंस आपके हर एग्जाम में देखने को मिले हैं और वो भी दो दो क्वेश्चन मिले हैं। एक पेपर में तो पिछले वाले पिछली बार वाले एक पेपर में तीन प्रश्न मिले थे, तो ध्यान रखें दो से तीन क्वेश्चन जरूर आएंगे। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक आप हमारे साथ पढ़ेंगे, ब्रीफ लेक्चर होगा, बीस मिनट में हम लोग कवर करेंगे इलेक्ट्रोस्टैटिक को, ठीक है। और लगभग समझ लीजिए तीस से पैंतीस मिनट में हम लोग कवर करेंगे मैग्नेटिक इफेक्ट को, और बाकी के दस मिनट में हम लोग ये सारी चीज़ें जो बाकी चीज़ें हैं उसको कवर करेंगे, ठीक है। आइए, ये हो गए दोनों टॉपिक, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, साथ साथ चौदह नंबर आपके पक्के हो जाएंगे। रिलेटिविस्टिक मैकेनिक्स, रिलेटिविस्टिक मैकेनिक्स को हम लोगों ने एक लेक्चर में कवर भी कर लिया, बहुत महत्वपूर्ण था और हम लोगों ने देखा भी था इसे, है ना। हमें लगता है आप लोग समझ भी गए होंगे कैसा है, क्या क्या रहा है। तो रिलेटिविस्टिक मैकेनिक्स जो है ध्यान रखें, ये लगभग चार से पाँच मार्क्स के हर बार क्वेश्चन आते रहे हैं, बस तरीका बदल देता है, हो सकता है आप सेंस ना कर पाए। जैसे क्या करेगा, मास डिके की बात कर लेगा, काइनेटिक एनर्जी की बात कर लेगा, हमेशा लेंथ, मास और टाइम का ही इक्वेशन पे क्वेश्चन नहीं आते। कभी कभी क्या होता है, mass conversion, kinetic energy conversion, radiation, electronic decay, इन सब की बात कर लेता है, इलेक्ट्रॉन डिके वगैरह की बात कर लेता है। मेसॉन एक पार्टिकल होता है, उसके डिके और उसके लेंथ ऑफ प्रोपगेशन के ऊपर क्वेश्चन एक आध बार आए हैं, तो वो भी आप देखेंगे। मैंने नोट्स इसके आप, आप लोग को अपलोड भी कर दिए हैं। साथ में ध्यान रखें इसके सारे फॉर्मूले एक साथ, सबके सभी जितने भी चैप्टर हैं सबके लगभग लगभग छः से सात फॉर्मूले बहुत इंपॉर्टेंट हैं, तो हम प्रयास ये करेंगे कि आपको एक साथ करके सारे फॉर्मूलेज आपको दे देंगे, ठीक है, ताकि आप लोग क्विक रिवीजन कर सकें इसका। अगली बात इसमें रिलेटिविस्टिक में अगर देखेंगे क्या क्या आता है, देखिए सबसे पहली बात देखिए इसमें रिलेटिविस्टिक की बात करें तो रिलेटिविटी फार्मूलाज जैसे एल, एम और टी वाली बात हो गई, एनर्जी और मास रिलेशन की बात E equals to M C square या E equal to K plus M naught C square, इस पे बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं और मास इंटू एनर्जी कन्वर्जन पे भी आते हैं। कल हम लोगों ने ग्रुप में एक क्वेश्चन इस पे सॉल्व भी किया था, है ना। और ध्यान रहे आप लोगों ने बहुत बढ़िया मेहनत किया है, जितने लोगों ने भी सवाल भेजे हैं उन सबके जवाब भी आप लोगों ने स्वयं दे दिए हैं। दूसरी बात, हमें थोड़ा समय कम मिल पाता है, आप देख भी रहे होंगे थके हुए हैं, पूरा दिन वर्क रहता है, फिर इसके बाद यहाँ भी मेहनत करके हम सोचते हैं कि आपको कुछ ना कुछ कंटेंट दे दें, तो साथ बने रहें। अगर हमने वादा किया आपसे तो निभाएंगे ज़रूर।
मोमेंटम बेस्ड एक आध क्वेश्चन कभी-कभी आए हैं, जैसे कि उन्होंने पूछ लिया है कि एनर्जी में और मोमेंटम में क्या रिलेशन है। जैसे उन्होंने पूछ लिया काइनेटिक एनर्जी और मोमेंटम में क्या रिलेशन है, ठीक है। तो काइनेटिक एनर्जी आपको पता होगा P square upon two M, ऐसे करके आपके क्वेश्चंस कभी-कभी सीधा फॉर्मूला पूछ लेता है, ठीक है। रेडियो एक्टिविटी यानी कि वही इलेक्ट्रॉन डिके की बात कर लें, मेसॉन पार्टिकल डिके की बात कर लें, उनके प्रोपगेशन की बात कर लें, वो रेडियो एक्टिविटी में आता है। और एक खास करके दो पेपर में एक एक मार्क्स के हमको मिले हैं, बाकी में नहीं मिले हैं, ठीक है। तो आप देख लीजिए रिलेटिविटी और एनर्जी मास को तो पक्का लगाएंगे, ये दोनों तो हम कंफर्म कर लीजिए, रट डालिए बिल्कुल। और इसमें रटना क्या है यार, बेसिक से तीन तीन फॉर्मूले हैं, वही सारे लगने हैं। और मोमेंटम को देख लीजिए, वेलोसिटी एडिशन पे यानी कि फ्रेम ऑफ रेफरेंस पे एक क्वेश्चन आया है, इनर्शियल नॉन इनर्शियल, तो भी हम लोगों ने पढ़ लिया है, तो वो भी आप देखेंगे। आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं जो सिंपल मैकेनिक्स है उसमें क्या क्या आता है। सिंपल मैकेनिक्स की अगर बात करें, यांत्रिकी की बात करें, तो इसमें इसे वर्क, पावर, एनर्जी और फोर्स में डिफरेंस एक दो बार पूछा है, मतलब इस पे बेस्ड क्वेश्चन यानी बेसिक अंडरस्टैंडिंग पे आपके सिंपल मैकेनिक्स की बात पूछी है। मोशन एंड their laws, ये टॉपिक इस बार अब की बार सिलेबस में आपको दिखा है कि लॉज ऑफ मोशन के बारे में आप लोग को जानना है। मैं एक पंद्रह से बीस मिनट का वीडियो बनाऊंगा, उसमें लॉज ऑफ मोशन पे जितनी भी चीजें आती हैं वो सारे आपको कवर करके दे दूंगा। क्या इतनी बातें क्लियर हो गई हैं? हमें लगता है आप हमारी बात समझ पा रहे होंगे, ठीक है। तो हम लोग पढ़ चुके हैं रिलेटिविस्टिक, आगे बढ़ते हैं और मॉडर्न physics, थर्मोडायनेमिक कम्युनिकेशन और अल्ट्रासाउंड को देखते हैं। यहां देखें मॉडर्न physics से देखें तीन से पांच मार्क्स से क्वेश्चंस आते हैं। एक्सरे से एक नंबर का क्वेश्चन हर बार आता है। ध्यान रखें क्रिस्टलोग्राफी में या क्रिस्टल स्ट्रक्चर को ध्यान पता करने के लिए एक्सरेज का उपयोग किया जाता है और ये क्वेश्चन पिछली बार सेकंड शिफ्ट का क्वेश्चन है, ठीक है। कॉम्पटन इफेक्ट पे कभी कभी आया है एक शिफ्ट में, पिछली बार खास करके। डी ब्रॉगली वेव हर बार आता है एक या दो मार्क्स में, वैसे एक ही मार्क्स में आता है। फिजिकल physics के एप्लीकेशंस की बात कर लेते हैं, यानी मॉडर्न टेक में कहां कहां physics का एप्लीकेशन है। न्यूक्लियर physics की, यानी कि कैसे न्यूक्लियर फिजन होता है, क्या फ्यूजन होता है, इसके बारे में थोड़ा सा, न्यूक्लियर पावर प्लांट किस प्रिंसिपल पे काम करते हैं, इस पे बेस्ड एक आध क्वेश्चन कहीं कहीं देखने को मिले हैं, ठीक है। तो ध्यान रखें तीन से पांच नंबर लगभग मॉडर्न physics कवर करता है। थर्मोडायनेमिक्स की बात करें, थर्मो का मतलब होता है हीट, ठीक है। जब भी हीट एनर्जी होगी तो उसको थर्मोडायनेमिक्स में हम लोग डील करते हैं। थर्मो मतलब होता है हीट और डायनामिक्स मतलब उसकी वजह से मोबिलिटी, जिसमें हम लोग इंटरनल एनर्जी की, गिब्स फ्री एनर्जी की, सिस्टम और उसके टाइप्स की बात करेंगे। और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस, ठीक है। हीट और एनर्जी के रिलेशन पे एक आध क्वेश्चन आते हैं, Boyle's law, Charles law, Gay Lussac law, जैसे वही पी वी और टी में रिलेशन है ना, तो पी और वी का इसे बॉयल्स लॉ हो जाएगा, पी और टी का क्या हो जाएगा, इसका चार्ल्स लॉ हो जाएगा, टी और वी का रिलेशन गे-लुसैक हो जाएगा, बोल्ट्जमैन कांस्टेंट की ऐसे बात करेंगे, फिर उसके बाद में यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट की बात करेंगे, यूनिवर्सल गैस लॉ की बात करेंगे, अवागैड्रो कांस्टेंट की बात करेंगे। ये सब मिला करके एक क्वेश्चन हर बार आता है, मतलब कुल टोटल छह छोटे छोटे टॉपिक्स हैं और आप पढ़े भी हैं, इसको ध्यान रखें। तो ये बहुत ही ईजी चीज़ है, ये हर छोटे छोटे एग्जाम्स में भी आते रहते हैं, तो आपको इतना तो नॉलेज होनी चाहिए। अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, हम लोग डिस्कस करेंगे। अगर मैं लेक्चर नहीं भी ले पाता हूं तो इसका इसका मतलब ये नहीं कि आप घबरा जाएं। आप एट the moment तुरंत का तुरंत आप ग्रुप में जाएंगे और ग्रुप में आप देखेंगे तो आपको काम भर के स्टडी मटेरियल्स हम देते रहेंगे हमेशा। बस आप उसको फेथफुली क्या करिए, फॉलो करिए, ठीक है।
कम्युनिकेशन एंड कम्युनिकेशन मटेरियल में देखें फाइबर ऑप्टिक्स पे या फाइबर केबल्स पर, ठीक है, एक क्वेश्चन देखने को मिले हैं, एक पिछली बार एक शिफ्ट में एक क्वेश्चन देखने को मिला है और 2014 में भी एक क्वेश्चन देखने को मिला था। तो फाइबर ऑप्टिक्स इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखें। सेमीकंडक्टिंग मटेरियल, सेमीकंडक्टर वैसे हम लोग पढ़ लेंगे, सेमीकंडक्टिंग मटेरियल्स को तो मैग्नेटिक मैग्नेटिज्म में ही पढ़ लेंगे। वायरलेस ट्रांसमिशन में देख लेते हैं कि किसका कैसा रेडिएशन होता है, यानी रेडिएशन बेस्ड क्वेश्चंस आ जाते हैं किससे, कम्युनिकेशन मटेरियल में, कि रेडिएशन कैसे होता है, उसकी फ्रीक्वेंसी कितनी होती है, और साथ साथ में बात कर लेते हैं कि रेडिएशन से क्या क्या आपको लॉजेस होते हैं। जैसे अभी इंडियन गवर्नमेंट ने कुछ तरीके लगाए हुए हैं, कुछ लॉज लगाए हुए हैं कि कैसे कैसे कितना कितना वायरलेस ट्रांसमिशन होना चाहिए। क्लियर है? माफ करिएगा, थोड़ा सा बैकग्राउंड सोर्स है <laughs> शोर है तो इग्नोर करिएगा, ठीक है। साउंड, साउंड की अगर बात करें, साउंड में एनसीईआरटी क्लास ट्वेल्थ की, क्लास इलेवेंथ की, इन दोनों से बेस्ड कुछ क्वेश्चन आते हैं कि यानी साउंड किस तरह का वेव है, लॉन्गिट्यूडनल है, ध्यान रखेंगे। यानी वेव मैकेनिक्स के ऊपर थोड़े क्वेश्चन होते हैं जो कि ऑप्टिक्स में और साउंड में कवर होते हैं, ठीक है। तो ऑप्टिक्स और साउंड क्या है, वेव मैकेनिक्स का एक पार्ट है। और वेव मैकेनिक्स में एनसीईआरटी ट्वेल्थ का साउंड का पूरा कैरेक्टर पढ़ लेंगे कि कितनी कितनी फ्रीक्वेंसी होती है, और साथ साथ में अल्ट्रासोनिक वेव देख लेंगे। अल्ट्रासोनिक वेव हर पेपर में समझ लीजिए पिछले साल के दो दो क्वेश्चन या एक एक क्वेश्चन जरूर आए हैं, ठीक है। तो ध्यान रखें अल्ट्रासोनिक क्या होती है, इसे आप लोगों ने देखा होगा 20 से बीस हज़ार हर्ट्ज तक के जो साउंड होती है इसको हम लोग कहते हैं ऑडिबल साउंड। क्या बोलते हैं? ऑडिबल साउंड। इससे लेस को आप लोग बोलते हैं इंफ्रासोनिक। क्या बोलते हैं? इंफ्रासोनिक। इससे ग्रेटर अगर हो जाती है तो आप बोलते हैं अल्ट्रासोनिक। ध्यान रखेंगे अल्ट्रासोनिक, यानी बीस हज़ार हर्ट्ज से ज़्यादा अगर फ्रीक्वेंसी होगी तो अल्ट्रासोनिक साउंड बोलेंगे। एक क्वेश्चन आया था गाल्टन सीटी क्या होती है, तो जान लें गाल्टन विसल जो होता है, गाल्टन विसल ये कुत्तों को यानी कि डॉग्स होते हैं इनको खुफिया मैसेज यानी सीक्रेट मैसेज भेजने के लिए यूज किया जाता है, कोई सुन नहीं पाता है ना। फिर आपसे बात करेंगे डॉल, डॉल्फिन किस तरह के वेव जनरेट करती है, वेल किस तरह के वेव जनरेट करती है, सोनार किस पे काम करता है, किसी भी मटेरियल का स्ट्रक्चर या डिके अगर पता करना हो, मटेरियलिस्टिक स्ट्रक्चरल डिके अगर पता करना हो किससे पता लेंगे, अल्ट्रासोनिक से पता करेंगे। और उसका खाली क्रिस्टल लैटिस स्ट्रक्चर पता करना हो तो कैसे करेंगे, एक्सरेज से करेंगे, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। क्या मैं फास्ट हूं? बताएंगे कमेंट सेक्शन में आप लोग। तो इसके कैरेक्टर क्या होते हैं अल्ट्रासोनिक्स के, इसके पास एनर्जी ज़्यादा होगी क्योंकि फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है, और आपको पता है कि equals to F H nu होता है या एच एफ कर लीजिए, तो फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है मतलब एनर्जी ज़्यादा है, तो एनर्जी सबसे ज़्यादा किसमें होती है, तो आप कहेंगे अल्ट्रासोनिक्स में। इसीलिए जब भी हम लोग को इको चाहिए, रिवर्बरेशन चाहिए, ये सब भी एग्जाम में आते हैं, तो ये सब पे ध्यान रखेंगे तो क्या होगा, अल्ट्रासोनिक की सबसे ज़्यादा होगी। एक आता है पिच क्या होता है, साउंड का पिच क्या होता है, पिच। तो ध्यान रखें पिच मतलब होती है फ्रिक्वेंसी, तो जितना ज़्यादा फ्रिक्वेंसी उतना ज़्यादा पिच होता है। इससे क्या होता है, आवाज़ की शार्पनेस या उसके भारीपन, ठीक है, एम्पलीट्यूड, इन दोनों पे प्रभाव पड़ता है। भारीपन पे मतलब शोर आवाज़, तो ध्यान रखें शोर साउंड अगर होगा या फिर शार्प साउंड है तो उसके पीछे क्या है, फ्रीक्वेंसी, हायर द फ्रीक्वेंसी मतलब हायर द शार्पनेस या पिच। तो ध्यान रखें मच्छर यानी मॉस्किटो की शार्पनेस एक शेर की यानी लायन के शार्पनेस से ज्यादा होती है, यानी pitch of mosquito is greater than that of lion. Why? Because the frequency of mosquito is greater than that of lion. क्या बात समझ पा रहे हैं? औरतों की आवाज़ की पिच ज़्यादा होती है। तो बेसिक चीज़ें थी। इसके एप्लीकेशंस यानी कि इसे कहाँ कहाँ यूज़ होता है, कीड़े मकोड़े मारने में, चिमनियाँ साफ करने में, चिमनीज की क्लीनिंग में, और कहाँ पे कपड़ों से डिटॉक्सिफिकेशन, कपड़े या मटेरियल्स को डिटॉक्स करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। रेल के ट्रैक पे रेलवे जो व्हीकल्स होते हैं, रेलवे वैगन्स होते हैं, उनके जो व्हील्स होते हैं, व्हील्स के अंदर कोई क्रैक अगर है तो उसको इसी के जरिए चेक किया जाता है। बहुत सारे एप्लीकेशंस हैं, हम लोग देखेंगे, कंटेंट हम आपको फॉरवर्ड कर देंगे। नेक्स्ट चलते हैं, मैथमेटिक्स देखिए, ध्यान रखिए मैथमेटिक्स में सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपको कवर करना है वो है कैलकुलस। कैलकुलस देखो 12 से 16 मार्क्स के आ रहे हैं, 12 टू 16 मार्क्स का आपका कैलकुलस आ रहा है, ध्यान रखिएगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगली बात ध्यान रखें कि लीनियर अलजेब्रा में अगर देखेंगे तो मैट्रिक्स और डिटर्मिनेंट बड़े महत्वपूर्ण हो जाते हैं। 2 से 3 मार्क्स के हर बार क्वेश्चन इसके मिलेंगे आपको। तो देखिए यहाँ से आप 16 नंबर लगभग 15 ऑन एवरेज यहाँ से आप स्कोर करेंगे, 3 यहाँ 18 आप स्कोर कर लेंगे। न्यूमेरिकल एरर या न्यूमेरिकल एनालिसिस की अगर बात करेंगे, जिसमें कई सारे मेथड्स हैं, वो सारे मेथड्स भी अगर आप पढ़ लेंगे तो 2 नंबर वहां से पक्के होंगे। Unit and limit and continuity की बात करें, रिलेशन फंक्शन की बात करें तो 2 से 3 मार्क्स आते हैं। और ध्यान रखें लिमिट एंड कंटिन्यूटी भी कैलकुलस का ही हिस्सा है, ठीक है। तो कहीं आप इसे ऐसे भी बोल सकते हैं कि 17 से 19 नंबर के लगभग लगभग या 12 से 19 नंबर के लगभग क्वेश्चन आ जाएंगे अगर इसको भी इंक्लूड कर लिया जाए उसमें। सीरीज में, सीरीज में जाहिर सी बात है एक आध क्वेश्चन जरूर आते हैं हर बार। ट्रिग्नोमेट्री या अलजेब्रा दोनों को मिला करके, भले ही वो चाहे मैट्रिक्स से रिलेटेड होगा या किसी किसी न किसी टॉपिक में इंक्लूड करके ट्रिग्नोमेट्री और अलजेब्रा से रिलेटेड एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन दे देते हैं, ठीक है। तो वो कवर हो जाएगा कैलकुलस में, तो इसको अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं, इसको भी इसको पढ़ने की जरूरत है, इसको अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं है, ध्यान रखें। तो ये वाला आप पढ़ लेंगे। इधर के तीनों, ये तीनों टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट हैं। कॉम्प्लेक्स और वेक्टर से एक आध बार क्वेश्चन आए हैं तो इसको भी आप छोड़ सकते हैं, कॉम्प्लेक्स से भी, कॉम्प्लेक्स नंबर से भी, और वेक्टर, वेक्टर थ्री डी वेक्टर वगैरह। प्रोबेबिलिटी की बात करें तो इससे एक नंबर का पक्का आता है, हर बार आता है, 1 या 2 मार्क्स का आता है। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री की कभी-कभी आई है, कभी-कभी नहीं आई। और कोऑर्डिनेट में खास करके वही एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रेशन में आ जाता है, दैट इज कैलकुलस में ही ये भी आ जाएगा, तो ये भी अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं है। कुल मिला के 6 टॉपिक हैं, 6-7 दिन आपको क्या चाहिए, इससे ज़्यादा क्या चाहिए। 4-4 घंटे डेली अगर आप इस सब्जेक्ट को दे देंगे, मैक्सिमम 3 घंटे आप दे दीजिए, खाली 3 घंटे अगर आप डेली देंगे तो लगभग 1 से 1.5 यूनिट आप कवर कर ले जाएंगे, ठीक है। और बाकी शाम में एक मॉक लगाइए। बहुत ज़्यादा उस्ताद बनने के चक्कर में ऐसा ना करिए कि एक ही टॉपिक के चक्कर में आप पड़े रह गए। टॉपिक स्टार्ट करिए, जो आता है वो पढ़ लीजिए, जो नहीं आता उसको छोड़ दीजिए, उसको बाद में पढ़ेंगे अगर टाइम मिलेगा, ऐसे करके चलिए। एग्जाम हॉल में जब भी आप क्वेश्चन अटेम्प्ट करने भिड़ेंगे तो ये भी ध्यान रखें, हमारे तरफ से एक टिप है छोटा सा। तो एग्जाम टिप्स में अगर देखें तो पहली बात ध्यान रखें कि एग्जाम में जैसे ही आप क्वेश्चन पेपर पाएं फटाफट से नेक्स्ट करते चले जाएं और हर वो क्वेश्चन करें जो तुरंत का तुरंत देखते ही लग जा रहे हों। जैसे एमसीक्यूज में बहुत सारे कॉन्सेप्चुअल होते हैं, तो आप पाएंगे कि लगभग 30 से 40 मार्क्स के क्वेश्चन आप पहले अटेम्प्ट में ही कर डाले हैं।
अब सेकेंड टाइम जब आप आएंगे क्ल-, अ, पेपर को अटेम्प्ट करने, ध्यान रखें ये पूरा घटना हो जाएगा, 10 से 15 मिनट में आप पूरा पेपर रिवाइज कर, कर डालेंगे और आपके 40-45 नंबर सिक्योर भी हो गए हैं। नेक्स्ट जब राउंड आप चलेंगे पेपर के साथ में, तो ध्यान रखें अब की बार वो क्वेश्चन करने हैं जो ईजी हैं पर थोड़ा टाइम टेकिंग है, एक आध मिनट लेने वाले हैं या आधा मिनट लेने वाले हैं, ठीक है, तो उनको करेंगे। और जो थोड़ा सा भी ट्रिकी है, आपको लग रहा है मैं कर ले जाऊंगा लेकिन अभी पता नहीं हो पाएगा ही नहीं, उसको छोड़ते जाइए। इस तरीके से आप देखेंगे कि लगभग स-, लगभग से लगभग आप देखेंगे 50 मिनट में या 60 मिनट में आप पूरा पेपर अटेम्प्ट कर डालेंगे। फिर बचे हुए आपके 40-45 क्वेश्चन जो होंगे लास्ट में, उसको थर्ड राउंड में आइए, आपके पास अभी भी 40 से 45 मिनट बचे हुए हैं, उस 40-45 मिनट में रिसर्च कर डालिए, जो नहीं आता वो भी करिए, कुछ छोड़ना नहीं है, सब करना है लास्ट राउंड में। क्या बात समझ पा रहे हैं हमारी? तो ये स्ट्रेटेजी आप एग्जाम में अप्लाई करिए, और मैं बताता हूँ यही स्ट्रेटेजी मैं हर एग्जाम में अप्लाई करता हूँ और जब से अप्लाई करता हूँ हर एग्जाम मेरा निकलता है। हाँ, पढ़ने का तो, पढ़ने का तो अपना रोल रहेगा ही। और अगर आपको डाउट है, जाहिर सी बात है आप ध्या-, देख लें, कई सारे प्लेटफॉर्म पे मैं पहले से अवेलेबल हूँ, वहाँ पे देख लें, अनअकैडमी जैसे प्लेटफॉर्म पे देख लें, वहाँ पे तो हर डॉक्यूमेंट वेरीफाइड होता है, तो वहाँ पे आप देख सकते हैं कि कौन-कौन से मैं एग्जाम क्वालिफाइड हूँ, हर एग्जाम क्वालिफाई जो हुआ है उसके मैंने डिटेल्स भी वहाँ लगाए हैं, ठीक है, तो भरोसा कर सकते हैं। आइए इसमें देखिए कैलकुलस में क्या पढ़ना है, जैसे इंटीग्रेशन और डिफरेंशियल कैलकुलस पढ़िए, उसके एप्लीकेशंस भी सारे के सारे आपको देखने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है और ये देखना ज़रूरी है। मेडजी का किसी ने, अ, ग्रुप में, टेलीग्राम चैनल में कुछ कंटेंट भेजा हुआ था, मुझे अच्छा लगा, मैंने उनसे बात भी करी है कि आप ऐसे करिए, चारों भेज दिए, 100 क्वेश्चंस हैं और बहुत अच्छे क्वेश्चंस हैं, मतलब उतने कर लीजिए सारे हो जाएंगे। तो मुझे बहुत खुशी हुई कि म-, समझ लीजिए टेक्निकल मैथमेटिक्स उतने से ही काम बन जाएगा और उसमें जो नहीं आएगा हर टॉपिक हम लोग क्वेश्चन वाइज टॉपिक उसको डिस्कस करेंगे, तो उससे क्या होगा जल्दी में हम लोग मैथ को कवर कर ले जाएंगे। अदरवाइज अगर टॉपिक बाई टॉपिक करते चलेंगे तो बहुत समय लग जाएगा और आपको आइडिया भी नहीं रहेगा कि सवाल लगेंगे कि नहीं लगेंगे। तो हम लोग कोशिश यही करेंगे टॉपिक वाइज हम लोग कवर करेंगे, क्वेश्चन वाइज कवर करेंगे, क्वेश्चन उठाएंगे और सवाल उसको, अ, सॉल्व करेंगे, उसे बेस्ड पे सारे क्वेश्चन करेंगे। इस तरह से क्वेश्चन वाइज हम लोग टॉपिक डिस्कस करने की कोशिश करेंगे मैथमेटिक्स में, ताकि फास्ट चल पाए। पार्शियल डेरिवेटिव और उनके डिफरेंशियल इक्वेशन और उनके सॉल्यूशंस की बात करें तो देखो 2 से 4 नंबर का आता है डिफरेंशियल एंड उसके इक्वेशन और 6 नंबर का आता है इंटीग्र-, इंटीग्रल और डिफरेंशिएशन। तो ध्यान रखें इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन को और, और डिफरेंशियल इक्वेशंस और उनके सॉल्यूशंस को, ये दोनों खास तौर पर पढ़ें। एप्लीकेशन से 2 या 3 marks के ही क्वेश्चन आते हैं तो इसको थोड़ा इसके बाद में पढ़ेंगे। पार्शियल डेरिवेटिव ध्यान रखें, पार्शियल डेरिवेटिव डिफरेंशियल इक्वेशन का हिस्सा है तो कोई बात नहीं, काम भर का हिस्सा उसमें आता ही है, अगर वो पढ़ लिया तो ये अपने आप कवर हो जाता है लगभग। कर्व ट्रेसिंग की बात करें, एक बार या दो बार ऐसे, एक या दो क्वेश्चन आपको ऐसे मिलेंगे जिसमें कभी-कभी ऐसा रहता है कि कोई कर्व पूछ लेते हैं कि इस कर्व का इक्वेशन क्या होगा या इसके बीच में एरिया क्या होगा, एरिया एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रेशन उसको बोला जाता है ना। तो बस कुछ खास नहीं है, अगर आप इसका एप्लीकेशन जब पढ़ेंगे इंटीग्रेशन का तो ये अपने आप कवर हो जाएगा। तो कुल मिला जुला के आपको पढ़ना क्या है, इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन के बेसिक कॉन्सेप्ट और डिफरेंशियल कैलकुलस पढ़ना है, ठीक है। मेडजी, मेडजी का गेट का बुक आप उठाइए, मेडजी गेट का एक बुक आता है, मैथमेटिक्स की आती है, हर ईयर का निकालते हैं, और इसको आप उठाइए और इसमें यही चैप्टर खोलिए सीधे और कॉन्सेप्ट पढ़ ले जाइए। एक एक दो, एक एक दो दो पेज के कॉन्सेप्ट हैं इनके, बहुत आसानी से आप कर ले जाएंगे। और हमको बता दें दो से तीन दिन में आप पूरा कैलकुलस कवर कर ले जाएंगे और आपके बारह से सोलह नंबर कवर हो जाएंगे। तो दो से तीन दिन दे दीजिए, इसको कवर कर लीजिए। और बाकी में देख लीजिए मैट्रिक्स और डिटर्मिनेंट्स में कुछ चीज़ें मैं बता दूंगा आपको, ज़्यादा मत पढ़िएगा इसमें। न्यूमेरिकल एनालिसिस में लंबा है, इसको छोड़ ही दीजिए, ज़्यादा बेटर है। अगर आपके पास समय है या आपने पहले से पढ़ रखा है तो ज़रूर कर लीजिएगा, है ना, सारे मेथड्स कर लीजिएगा, ट्रेपोजॉइडल हो या न्यूटन रैप्सन हो, सब सबको कवर करिएगा। लिमिट एंड कंटिन्यूटी एक कैलकुलस का हिस्सा, तो ये तो ऑलरेडी इसी में कवर हो जाएगा। सीरीज अलग से देखने की जरूरत नहीं है, अगर पहले से पढ़ रखा है रिवाइज जरूर करिए, नहीं पढ़ा इसको छोड़ दीजिएगा। ट्रिग्नोमेट्री अलजेब्रा उसी में इंक्लूडेड ही आएगा तो कोई दिक्कत नहीं है। कॉम्प्लेक्स और वेक्टर इसको छोड़ दीजिएगा, इसको मत पढ़िएगा, बहुत कम चांसेस होते हैं इसके आने के कॉम्प्लेक्स नंबर के। और कॉम्प्लेक्स नंबर पे अगर क्वेश्चन भी आता है, हम देखते हैं ज़्यादातर वो हिस्सा रहता है किसी न किसी पार्ट का। प्रोबेबिलिटी अगर मन करेगा पढ़ लीजिएगा, नहीं तो ये भी छोड़ दीजिए। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री जाहिर सी बात है, एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रेशन में कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री कम भर की कवर हो ही जाती है, तो इसको भी अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं है। <clears throat> तो बस आपको करना क्या है, कैलकुलस, मैट्रिक्स, ये दोनों कायदे से पढ़ लेने हैं। और बाकी चीज़ें जो हैं, बाकी चीज़ें जो हैं ऐसे न्यूमेरिकल एरर या सीरीज या फिर आप प्रोबेबिलिटी की बात कर लें, तीन टॉपिक और हैं तो इनको अलग से पढ़ लें। मतलब ये है कुल छः दिन का कहानी है, तीन दिन आप कैलकुलस को देंगे और बाकी तीन दिन में इनमें से एक टॉपिक जो हमने बाकी तीनों बताए वो आप कवर कर लेंगे, सारे कवर हो जाएंगे छः दिन में, ध्यान रखें। और तीन घंटे हर दिन आपको देना है, इससे ज़्यादा नहीं, इससे कम नहीं। ज़्यादा देने की कोशिश करेंगे थक जाएंगे आप, कम देने की कोशिश करेंगे तो कर नहीं पाएंगे आप। तो आपको ये चीज़ फॉलो करनी है। क्या बात क्लियर हो गई? आगे आइए मैट्रिक्स और डिटरमिनेंट में, इसमें आइगन वैल्यूज और आइगन वेक्टर जरूर ध्यान रखें। न्यूमेरिकल एनालिसिस का या लीनियर अलजेब्रा का ही एक पार्ट है, और ध्यान रखें लीनियर अलजेब्रा का पार्ट है। रैंक ऑफ मैट्रिक्स से कई बार क्वेश्चन आए हैं, बहुत आसान होता है, आप देखते ही हल कर ले जाओगे तो इसको जरूर देख लेना, चुटकियों में होता है। आइगन वैल्यू तो बहुत आसान होती है और इस पर ज़्यादातर क्वेश्चन आते हैं, वेक्टर पे बहुत कम क्वेश्चन आते हैं, तो वेक्टर का छूट भी आए छोड़ देना, क्योंकि लेंदी थोड़ा है, आइगन वैल्यू तुरंत हो जाता है, है ना। तो आइगन वैल्यूज पे जितने क्वेश्चन होंगे पहले अटेम्प्ट में कर डालना, लेकिन वेक्टर वाले जो होंगे उसको छोड़े रखना, सेकंड राउंड में करना। सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस की बात करें, ये भी इसी में होता है। तीन तरह के इक्वेशंस आप, मतलब आपको इक्वेशन मिलेंगे, उसके सॉल्यूशन बताने होते हैं कि इन्फिनिट सॉल्यूशन है, डेफिनेट सॉल्यूशन है, यूनिक सॉल्यूशन है, क्या है, कैसा है, या नो सॉल्यूशन है। इस तरह के जो कंडीशंस होते हैं ये इंटीग्रेशन बे, मैट्रिक्स बेस पे सॉल्व किए जाते हैं। कैसे होता है, कैसे उसको मैट्रिक्स में सेट करते हैं, ये सारी चीज़ें ज़रा पढ़ लीजिएगा। इस पे बेस्ड एक आध क्वेश्चन ज़रूर आता है, एक या दो तीन क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है। एप्लीकेशंस पे कभी-कभी आए हैं, कभी-कभी नहीं आए हैं, तो उसको छोड़ दीजिए। मिसलेनियस समझिए एप्लीकेशन। क्या बात समझ में आ गई? आगे देखते हैं और क्या क्या इसमें देखना है हम लोग को। अब देखिए हम लोग आते हैं नॉन टेक्निकल सेक्शन पे। नॉन देखो अब टेक्निकल सेक्शन में बता दिया क्या क्या कैसे कैसे पढ़ना है। नॉन टेक्निकल सेक्शन में देखिए पंद्रह और सोलह का, दो हज़ार पंद्रह और दो हज़ार सोलह का हमने कहीं से उठाया हुआ कंटेंट, तो इसके लिए मैं प्रमाणिकता नहीं देता हूं। लेकिन ये जो मैं यहाँ पे दिख रहा है आपको बोर्ड पे, जो मैंने हैंड रिटर्न आपको दिया है सामने, इसके लिए मैं जिम्मेदारी लेता हूँ क्योंकि मैंने रिसर्च किया है और मैंने ये पाया है, ठीक है। आप भी चाहें तो अपने आप से रिसर्च कर लीजिए और देख लीजिए, पेपर को एनालिसिस कर लीजिए। मैंने करीब छः घंटे इस पर स्टडी दोबारा से किया है ताकि आप लोग को अक्यूरेट तरीका दे पाऊँ और हमारे जो कमिटमेंट्स थे वो मैं पूरे कर पाऊँ, ठीक है, आपके अच्छे marks ला दिलवा पाऊँ।
तो ध्यान रखें जो पार्ट ए होता है नॉन टेक्निकल सेक्शन होता है और इसमें क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड जो है पंद्रह नंबर की आती है, जी ए जी एस दस नंबर की, बीस नंबर की इंग्लिश और पंद्रह नंबर की रीजनिंग आती है। तो आइए देखते हैं कि छः सात दिन में हम लोग इसको कैसे कवर करेंगे और कितना कितना क्या क्या चीज़ें ज़्यादा कवर करनी है। देखो रेशियो अगर पढ़ोगे तो परसेंटेज अपने आप तैयार हो जाता है। तो रेशियो और परसेंटेज लगभग दूसरे से हैं। जैसे आप रेशियो के बोलो वन बाई टू तो ये क्या है, फिफ्टी परसेंट है, है ना। तो इस तरह से अगर आप चाहो तो रेशियो और परसेंटेज को रिलेट कर सकते हो और बहुत आसानी से कवर भी हो जाता है। और अगर आपसे नहीं कवर हो रहा है तो आप कुछ लेक्चर्स देख लीजिए राकेश यादव के, उन्होंने बड़े बढ़िया से कंपेयर भी करवाया है कुछ लेक्चर्स में, आप देख लीजिए, गगन के देख लीजिए, अभिनय मैथ के देख लीजिए, सब अच्छे तरीके से लोग करवाए हैं। एक लेक्चर खाली देखिएगा, ये नहीं कि पूरा कहानी देखने लग गए, एक लेक्चर देखिएगा बस रेशियो का, उसमें उन्होंने एक चार्ट दिया होगा। या फिर अगर आपके पास में पहले से कोई बुक है मैथ्स की तो उसमें देखेंगे फ्रैक्शन और और परसेंटेज में रिलेशन होगा, ठीक है। तो फ्रैक्शन और परसेंटेज में जो रिलेशन होता है उसको आप कवर कर लेंगे। जैसे वन बाई एट को क्या कहेंगे, कितना परसेंट होगा, वन बाई सिक्सटीन कितना परसेंट होगा, वन बाई फोर कितना परसेंट होगा, वन बाई टू कितना परसेंट होगा, ये सारी चीज़ें आपको याद रहे, ठीक है। इसमें बेस सीधे क्वेश्चन आएंगे। और परसेंटेज पे बेस आता है प्रॉफिट एंड लॉस, है ना, कि किसी ऑब्जेक्ट को सेल करने पे कितना लॉस हो रहा है, कितना प्रॉफिट हो रहा है। तो आप हमेशा ध्यान रखें, ज़्यादातर क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आए हैं वो आपको अगर आप कॉस्ट प्राइस हंड्रेड मान लो तो लग जाते हैं, ठीक है। ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट मतलब एक सौ बीस रुपये में बेचेगा, सौ रुपये का खरीदा है, इस तरीके से आप कर सकते हैं। चाहे तो रेशियो अपना सकते हैं, फाइव बाई फोर करके भी, सिक्स बाई फाइव करके भी लगा सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें परसेंटेज थोड़ा ईजी पड़ता है, तो परसेंटेज अपनाएं, ज़्यादा बेटर रहेंगे, खुश रहेंगे, ठीक है। तो परसेंटेज पे ही प्रॉफिट लॉस करेंगे और ये तीनों टॉपिक अगर मिला दिया जाए तो छः से सात marks आपके सिक्योर हो जाएंगे, ध्यान रखें। अगली बात देखिए, time and work, speed distance, pipe cistern और ट्रेन, इन सबसे मिला के तीन से चार नंबर के क्वेश्चन आते हैं। तो ये आपको तैयार करने ही करने हैं और ज़्यादा नहीं, तीन सवाल अगर आप लगा लेंगे टाइम एंड वर्क के, और अगर आपने पहले लगाए हैं तो आपको तुरंत समझ में आ जाएगा, और पहले नहीं लगाए हैं तो ये सारे लगा भी नहीं पाएंगे। इसको ऐसे करिएगा, इस पा-, इस पार्ट को आप यहाँ पे अगर चाहें तो छोड़ भी दीजिएगा, ठीक है। लेकिन अगर आप पहले से नहीं पढ़ें तब भी परसेंटेज, प्रॉफिट लॉस और रेशियो जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। लेकिन इसको छोड़ दीजिए क्योंकि अगर पहले से नहीं लगाया है तो इसके क्वेश्चन लगेंगे नहीं, थोड़े टिपिकल आते हैं, मतलब कुछ ईजी भी हैं लेकिन कुछ थोड़े से टिपिकल आते हैं, तो मे बी आपको ज़्यादा नंबर दे ना पाए, ठीक है। तो तीन से चार marks यहाँ से हो जाएंगे। अगर आपने ज़रा भी कभी पढ़ा है तो इसको ज़रूर पढ़िएगा। प्रोग्रेशन जैसे कि अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन यानी सीरीज होती है, उसका एनथ टर्म होता है, उसका मीन पूछ लेते हैं, ये सारी चीज़ें उसमें पूछते हैं। तो ध्यान रखें ये कई बार तो एकदम नहीं आया है और कुछ एग्जाम्स में ये तीन तीन नंबर तक के आ गए हैं। पिछली बार की अगर बात करें तो एक सेट में बिल्कुल नहीं था, बाकी दोनों सेट में एक में एक नंबर का एक में दो नंबर का मिला था, ठीक है। तो ध्यान रखें ये जीरो से तीन marks में आते हैं, तो चाहे तो छोड़ भी सकते हैं। ज्योमेट्री से एक क्वेश्चन ज़रूर आता है, ट्रिग्नोमेट्री से कभी-कभी नहीं भी आते हैं, या आते हैं तो किसी पे बेस्ड आ जाते हैं तो उसको हम लोग कंसीडर नहीं करते, अदरवाइज दो marks के लगभग आ जाते हैं। अलजेब्रा की बात करेंगे, एक से दो marks आप इसे छोड़ सकते हैं। नंबर सिस्टम और अगर बात करें नंबर सिस्टम थोड़ा सा लेंदी है, तो अगर आपने पहले नहीं पढ़ रखा मन करे छोड़ दीजिएगा, लेकिन वैसे मैं कहूँगा कि आप जितने भी फॉर्मूलाज होते हैं नंबर सिस्टम के एक सरसरी निगाह से देख लीजिए। और मॉक दे ही रहे होंगे, मॉक के बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे कौन सा मॉक देना है, कैसे देना है, ठीक है। तो नंबर सिस्टम के बारे में भी आप बात कर लेंगे तो नंबर सिस्टम में भी आप पा जाएंगे, अच्छे मतलब अच्छे खासे नंबर स्कोर कर पाएंगे। ग्राफ और चार्ट से अगर बात करें तो ध्यान रखें पिछली बार दो पाई चार्ट और एक बार ग्राफ आया था हर सेट में, तो ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखें और इसे ज़रूर कर लेना है। बहुत आसान होता है, थोड़ा सा टाइम लगता है एग्जाम में, लेकिन पाई चार्ट बड़ा मज़ेदार क्वेश्चन होता है, तो इसको ज़रूर करिएगा, ठीक है। तो तीन नंबर आपके यहाँ सिक्योर हो जाएंगे। एस आई से यानी कि सिंपल इंटरेस्ट से अगर बात करेंगे तो सिंपल इंटरेस्ट से एक से दो नंबर के क्वेश्चन हर सेट में आपको मिलेंगे, कभी कभी दो दो क्वेश्चन आ जाते हैं, यानी दो मार्क्स के हो गए, है ना। हर क्वेश्चन एक ही नंबर का है, ध्यान रखेंगे। साठ एक सौ बीस क्वेश्चन है, एक सौ बीस मार्क्स हैं, क्लियर। <clears throat> तो हम अगर बता रहे हैं दो मार्क्स तो इसका मतलब ये है कि दो क्वेश्चंस, ठीक है। कंपाउंड इंटरेस्ट की बात करें तो एक बार केवल मिला था तो हम इसको छोड़ ही चलेंगे, कंपाउंड इंटरेस्ट नहीं पढ़िएगा, समय भी लग जाता है और थोड़ा ट्रिकी भी होता है। सिंपल इंटरेस्ट पढ़ के आप काम चला लीजिएगा, इस पर जरूर क्वेश्चन आते हैं। क्या बात क्लियर हो गई? तो हमें लग रहा है क्वांटिटी एटीट्यूड आप समझ गए हैं। दूसरी बात, मैंने यहाँ पे देखिए एक फोटो भी, एक पिक भी लगा रखी है क्रॉप करके, किसी किसी अलग अलग चैनल्स में मैंने सर्च किया और फिर बना के मैंने डाल दिया है। तो ध्यान रखिए उन लोगों ने जो डिटेल दिया है वो मेंसुरेशन पे भी दिखाए हैं, एवरेज पे भी दिखाए हैं। तो पंद्रह में आया था, सोलह में खुद ही बता रहे हैं नहीं आया है, तो अट्ठारह में भी हमने नहीं देखा है, तो <laughs> मैंने इसको डाला नहीं है आपने, ठीक है। नंबर सिस्टम का अट्ठारह में आया है, तीन नंबर का लगभग आया है, तो नंबर सिस्टम आपको पढ़ना जरूरी है। टाइम एंड वर्क तो आता ही है, स्पीड टाइम डिस्टेंस ये सब आते ही हैं। एपीजीपी उस बार आए थे लेकिन इस बार केवल एक ही नंबर का एक ही सेट में था। बोट एंड स्ट्रीम पे कभी कभी आते हैं। प्रॉफिट लॉस इंपॉर्टेंट है ही है, परसेंटेज इंपॉर्टेंट है, हाइट एंड डिस्टेंस पे वही ट्रिग्नोमेट्रिक बेस होता है, कभी कभी आता है कभी कभी नहीं आता है। तो जितने हमने यहाँ बताए हैं इसकी मैं गारंटी लेता हूँ ये सॉलिड हैं, एनालाइज्ड एंड रिसर्च हैं, तो जो रिटर्न है इसको ज़रूर ध्यान रखें। नेक्स्ट पे चलते हैं, नॉन टेक्निकल सेक्शन में रीजनिंग और इंटेलिजेंस को देखते हैं। <clears throat> देखते हैं कि किसी आदमी की अगर जनरल इंटेलिजेंस की बात की जाए, रीजनिंग एनालिसिस की बात की जाए, तो देखें कैसा क्या क्या उसमें पूछते हैं। सबसे पहली बात, सबसे इंपॉर्टेंट जो होता है वो आता है सीरीज। सीरीज दे देंगे, एक सीक्वेंस दे देंगे और आपसे पूछेंगे कि इसमें अगला टर्म क्या होगा या गायब हुआ वाला टर्म क्या होगा, और इस पे बेस चार क्वेश्चन लगभग लगभग हर सेट में हमको मिलेंगे। एक में तीन मिला, अदरवाइज सब में चार मिले हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, टर्म फाइंड करना होता है अगला वाला, ठीक है। ब्लड रिलेशन पे दो नंबर के क्वेश्चन लगभग लगभग एक, कभी कभी एक क्वेश्चन आता है, कभी कभी दो क्वेश्चन आ जाते हैं, मतलब दो नंबर मतलब दो क्वेश्चन, ठीक है। दो क्वेश्चन लगभग अक्सर हमको दिख जाते हैं ब्लड रिलेशन के, ठीक है। यहाँ पे देखिए ब्लड रिलेशन दिया जी, बिल्कुल देखिए यहाँ पे दो नंबर दिया हुआ है, तो ब्लड रिलेशन आ, आते ही आते हैं, ध्यान रखें। ऑड वन आउट जान लीजिए, ये दो से तीन नंबर और कभी कभी चार चार नंबर तक के भी आ जाते हैं। आपको क्या करना होगा, वो चार चीज़ें दे देंगे और पूछेंगे इसमें से कौन सा ऑड है, जैसे चार पक्षी का नाम, एक एनिमल का नाम दे देंगे, या आप समझ पा रहे होंगे मैं क्या बता रहा हूँ। तो अगर आपने रीजनिंग जरा भी पढ़ी होगी तो आपको लगेगा चार ऑप्शन में कौन सा अलग है, भिन्न है, उसको अलग करना है, ठीक है, उसी को चेक करना है। कोडिंग डिकोडिंग में आपसे दो से तीन नंबर के जरूर क्वेश्चन आते हैं। कोडिंग डिकोडिंग क्या होती है, जैसे आपने कह दिया, उन्होंने कह दिया कि अगर मान लीजिए मान लीजिए एप्पल को एप्पल को किसी लैंग्वेज में लिखा जाता है जेड आई जी बी, ऐसे करके, या एल जितने भी हों, ठीक है, ऐसे बोल दिया। और फिर उन्होंने एक और वर्ड दे दिया, उसको भी ऐसे कोड कर दिया, फिर उसके बाद बता दिया बताइए तो ये कैसे लिखेंगे। तो इसको बोलते हैं कोडिंग एंड डिकोडिंग। तो कोडिंग और डिकोडिंग से कम से कम तीन नंबर के क्वेश्चन, दो से तीन नंबर के क्वेश्चन आपको हर बार मिले हैं। देख लीजिए, बहुत आसान होता है। साइन इंटरचेंज कर देते हैं, यानी एक पूरा इक्वेशन दिए रहेंगे, उस इक्वेशन में क्या करेंगे, कहेंगे अगर मान लीजिए प्लस को माइनस मान लिया जाए, डिवीजन को मल्टीप्लीकेशन मान लिया जाए, ऐसे करके बताते हैं it is replaced by this and this is replaced by this, तो उसकी वैल्यू कितनी होगी, इस टाइप से क्वेश्चन आता है। वर्ड फॉर्मेशन की बात करते हैं, कहते हैं कि अगर मान लीजिए करेज है, करेज जैसे एक वर्ड हमने दे दिया करेज, तो ये कह रहे हैं बिना मतलब बिना कोई अक्षर या लेटर को रिपीट किए कितने मैक्सिमम नंबर ऑफ लेटर इससे फॉर्म हो सकते हैं। तो ऐसे पूछे कितने maximum number of words found हो, फॉर्म हो सकते हैं, इसे बनाए जा सकते हैं। इस टाइप के क्वेश्चन एक या दो क्वेश्चन आपको देखने को मिले हैं। कभी-कभी इसके सीक्वेंसिंग पे भी क्वेश्चन पूछ लेता है, ठीक है। रैंक पूछ लेते हैं कि अगर वो बाएं से तीसरा है, दाहिने से दूसरा है तो क्या होगा, कौन सा पोजीशन है या कितने हैं उस लाइन में लोग टोटल, ये सारी चीज़ें इस टाइप के क्वेश्चन भी एक या दो आ जाते हैं। एनालॉगी में मतलब आप क्या करेंगे, अपने हिसाब से निष्कर्ष पे पहुंचते हैं, इस टाइप के भी क्वेश्चन एक से तीन आपको मिलेंगे। क्या इतनी बातें आप लोगों को क्लियर हो गई हैं? तो रीजनिंग का के लिए आप ध्यान रखेंगे कि स्पार्क बुक आती है, एसएससी स्पार्क, या फिर आप करिए क्या प्रीवियस ईयर सेट लगा लीजिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के सेट लगा लीजिए। और ये सेट क्या है, जैसे हम अगर स्पार्क की बात करें, स्पार्क में टोटल होते हैं पच्चीस क्वेश्चन और उसको आपको पंद्रह या बीस मिनट में लग जाएगा। अगर प्रीवियस ईयर सेट लगाएंगे आप, किसी भी एग्जाम का लगाइए, कोई दिक्कत नहीं है, बस शर्त ये टॉपिक्स उसमें हों, ठीक है। बहुत बेसिक वाला आता है इसमें, बहुत ज़्यादा टिपिकल नहीं आता, तो आपको ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का सेट लगा लीजिए और तीस मिनट आपको इस पर देना है, थर्टी मिनट आपको देना है। एसएससी स्पार्क ले लें, हमारे हिसाब से ज़्यादा बेटर है, उसमें सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस दिए हुए हैं पेपर्स, और पर डे एक सेट लगाएं डेली, और आधा घंटा मैक्सिमम कंज्यूम करेगा। शुरुआत में हो सकता है चालीस पैंतालीस मिनट लग जाए आपको, क्योंकि पहली बार पढ़ रहे होंगे। उसके बाद जैसे ही एक दो दिन बीतेगा, उसके बाद देखेंगे कि पंद्रह मिनट में बीस मिनट में कहानी हो जा रही है, क्योंकि उसमें आपके लेवल के क्वेश्चंस दिए हुए हैं, ठीक है। खास करके एसएससी एमटीएस के जो क्वेश्चन होते हैं रीजनिंग के, वो ज़्यादा आपके लिए सूटेबल होंगे। क्या बात समझ पा रहे हैं ये? तो हमें लगता है रीजनिंग हम लोगों ने क्लियर कर ली है, है ना। आइए इंग्लिश पे चलते हैं, देखते हैं इंग्लिश में क्या आता है। देखिए डायरेक्ट इनडायरेक्ट यानी नरेशन से अगर बात करें तो तीन मार्क्स के या कभी-कभी दो मार्क्स के क्वेश्चन हर बार आते हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट है डायरेक्ट इनडायरेक्ट देखना, तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको देख लीजिए। अगली एक्टिव पैसिव वॉइस की बात करें, अगर वाच्य की बात करें वॉइस की, तो वॉइस से दो क्वेश्चन जरूर आते हैं, इवन कई बार तीन भी आए हैं तो लिख लीजिए दो से तीन मार्क्स आए हैं, ठीक है। हाँ, दो से तीन क्वेश्चन आपको वॉइस से मिल जाएंगे, तो कितना इंपॉर्टेंट है। स्पेलिंग देखने को बोलता है कि बताइए स्पेलिंग सही है कि गलत है, वर्ड देता है दो क्वेश्चन, दो सिनोनिम आते हैं, दो एंटोनिम आते हैं, तो देखिए इस तरह से आप छह मार्क्स यहां से आप गेन कर ले जाएंगे, है ना। अगर आपकी वोकैब अच्छी है तो बेटर है, अगर वोकैब अच्छी नहीं है तो जो तीन हमने सेट्स आपको ग्रुप में चैनल पे फॉरवर्ड करे हैं उन, उन सबको आप लोग ज़रूर देखेंगे। क्या बात समझ पा रहे हैं हमारी? उन सबके सबको आप ज़रूर देखेंगे, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ज़्यादा रिपीट भी करते हैं। क्लियर है? सर ने जो भेजा था आपको। अगली बात आपको बता दें, कुछ सेट हम और भी अभी प्रोवाइड करेंगे रीजनिंग के, तो उसको भी आप कर लेंगे जैसे ही आपको मिलेगा। मैं कोशिश कर रहा हूँ मटेरियल, मैं चाहता हूँ जेन्युइन मटेरियल दूँ, ऐसे कहीं से भी फॉरवर्ड करना मैं नहीं चाहता। मैं चाहता हूँ जो वो दूँ जो आप पढ़ें तो आपका समय भी कम लगे और आपके नंबर भी श्योर हों।
तो थोड़ा सा पेशेंस आप हमारे साथ बनाए रखें, मैं दूंगा आपको कुछ कंटेंट इंग्लिश मटेरियल्स के भी, इंग्लिश के भी कुछ कंटेंट आपको देने वाला हूँ, और जो भी मैं दूंगा बस उतने पे ही भरोसा रखिएगा, ज़्यादा इधर उधर मत उछलिएगा, ज़्यादा आपको स्कोर करने की कोशिश वहाँ करिए जहाँ से ज़्यादा नंबर गेन हो सके, ठीक है। इंग्लिश में सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन होता है ग्रामर, और ग्रामर छोटा मोटा क्वेश्चन तो है नहीं, कुछ छोटा मोटा सेक्शन तो है नहीं, तो अगर आपने पहले से पढ़ा है तो आप प्रैक्टिस करना शुरू कर दीजिए, ठीक है। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आता है कि इसके लिए क्या कहेंगे इसको, the person who spends too much, जैसे बीटिंग अराउंड द बुश, ये क्या है इसका मतलब है, यानी आइडियम एंड फ्रेशेज और वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, ये दोनों मिला करके तीन नंबर के लगभग क्वेश्चन आते हैं। सेंटेंस दे देंगे और पूछेंगे इसका सबसे करेक्ट फॉर्म या इसमें एरर कहाँ है, आपको बताना रहेगा। तो सेंटेंस का करेक्शन आपसे पूछ सकते हैं या फिर उसमें एरर डिटेक्शन पूछ सकते हैं, ठीक है। आगे आता है फिलअप आता है, और फिलअप में इसे वर्ब पूछ लेंगे कि इसके यहाँ पे क्या आएगा, इस फिलअप ऐसे फिलिंग द ब्लैंक्स रहेगा, उसमें बोलेंगे कि यहाँ पे कौन सा वर्ब आएगा। तो वर्ब हो सकता है हेल्पिंग वर्ब के बेस पे हो सकता है, एडजेक्टिव हो सकता है, या कोई और तरीका या फ्रेज के बेसिस पे पूछ सकते हैं, यानी वो कई भी तरीके से, मतलब पूरा पार्ट्स ऑफ स्पीच कवर कर लेते हैं फिलअप में। और ये चार से छः नंबर के आते हैं, ध्यान रखेंगे तो इंपॉर्टेंट है ये। तो फिलअप आप दस पंद्रह अगर कर ले जाएंगे, दस पंद्रह नहीं चालीस पचास करिए कम से कम, तो आपको एक आइडिया लग जाएगा कि कैसे क्या चीज़ें काम करती हैं। और सेट्स करिए, मॉक्स करिए इसके, इसको आप डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, डिटेल में पढ़िएगा भी नहीं, नहीं तो समय बहुत ज़्यादा लग जाएगा, ठीक है। आइए नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट पे जीएस और जीए, ज़्यादातर लोग इसी के चक्कर में परेशान हैं, और आप लोग क्यों परेशान हैं मुझे यही समझ में आ रहा है। देखिए इसमें क्या क्या आता है। देखो सबसे पहली बात तो करंट अफेयर्स में चार से पांच नंबर के आते हैं, और ये भी बता दें यही करंट अफेयर्स ही आपसे पहले लगेंगे, क्लियर है। तो करंट अफेयर्स चार से पांच नंबर के आते हैं, तो करंट अफेयर्स आप अभी से पर डे एक घंटे दीजिए। सोचो डेली एक घंटे दोगे तब जाके तुम्हारे चार से पाँच नंबर पक्के होंगे, वो भी पक्के पांचों नंबर नहीं होंगे, एक दो तो नहीं आएगा तब भी, है ना, तीन ही नंबर पक्के होंगे। तो आप यहाँ एक घंटा देना चाहोगे या आप चाहोगे किसी ऐसे सब्जेक्ट में, ऐसे टॉपिक में दे जहाँ पक्के के इतने नंबर आते हैं, जैसे कैलकुलस में सत्रह उन्नीस नंबर तक का कैलकुलस आ जाता है, तो वहाँ नंबर देना, टाइम देना ज़्यादा उचित है, एक घंटा एक्स्ट्रा, है ना। लेकिन फिर भी ध्यान रखिए करंट अफेयर्स में जैसे स्पोर्ट्स से रिलेटेड क्या क्या चीज़ें हुई हैं, स्पीसीज कोई जैसे रेड लिस्ट क्या होता है, एक्सटिंक्ट स्पीसीज क्या होते हैं, या कौन कोई नई स्पीसीज ढूंढी गई हो, यानी जानवरों से संबंधित एक क्वेश्चन जरूर आता है। इंडेक्स जितने होते हैं इससे संबंधित क्वेश्चन आता है। तो ये सारे जो चर्चा में हो इसको जरूर देखिएगा, मतलब इन तीनों चीज़ों को मत छोड़िए बिल्कुल भी। बजट वेट से क्वेश्चन बहुत रेयर ही आते हैं। पॉलिटी की बात करें, पॉलिटी से एक नंबर के क्वेश्चन तो श्योर हैं, बाकी कभी-कभी तीन नंबर तक के क्वेश्चन मिल जाते हैं। आता क्या है, article, top most important articles आते हैं, जैसे प्राइम मिनिस्टर से संबंधित, राष्ट्रपति यानी प्रेसिडेंट से संबंधित आएगा, ठीक है, attorney general of India, advocate general of India में भी पूछ लेगा, या फिर आपसे पूछ लेगा कौन-कौन से, अ, रिट्स होते हैं, शेड्यूल्स के बारे में आ जाएगा। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखिए, ये तीनों बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इन तीनों को देख लीजिए। मैं इस पर एक छोटा सा हमारे पास कंटेंट भी है उसको मैं फॉरवर्ड कर दूंगा, ठीक है।
आर्टिकल टोटल ध्यान रखें 25 आर्टिकल्स हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट है, वही 25 पढ़ने हैं, पूरा संविधान नहीं रटना है आपको, ठीक है, नहीं पूरा कॉन्स्टिट्यूशन रटे पड़े, केवल 25 आर्टिकल आपको याद करने हैं, जो मैं बताऊंगा वो कर लेना। रिट्स होते हैं 4 से 5, 5 रिट्स होते हैं, वो सारे रिट्स देख लीजिए, है ना। और उसके बाद में शेड्यूल्स तो आपको देखने ही है। ज्योग्राफी से 1 से 2 नंबर के क्वेश्चन आते हैं, बहुत फेमस क्वेश्चन आते हैं, जैसे सबसे ऊंचा पर्वत, सबसे ऊंची, ऊंचा पठार, या ऐसे करके, यानी कि माउंटेन्स के बारे में, प्लेट्यूज के बारे में, कोई जलधाराएं जो होती हैं, यानी वार्म एंड कोल्ड करंट्स के बारे में, इस टाइप से एक क्वेश्चन आएगा। तो ज़्यादा परेशान होने की चक्कर जरूरत नहीं है। ज्योग्राफी आप इतना सारा पढ़ोगे तब जाके एक आध कर पाओगे। तो जो जीके बेस्ड ज्योग्राफी हैं, यानी कॉमन नॉलेज वाले ज्योग्राफी क्वेश्चन हैं, वो चाहे तो आप कहीं से पढ़ सकते हैं, जैसे माउंटेन्स पे, रिवर्स पे, ठीक है, ओशंस पे, करंट्स पे, ये जितनी चीज़ें जैसे बच्चे पूछते नहीं रहते हैं जनरल नॉलेज पढ़ पढ़ के, वो सारे क्वेश्चन आपको याद रहने चाहिए, ठीक है, अगर आप कर सकें तो। बायो की अगर देखें तो बायो का 1 से 2 नंबर, या कभी-कभी तो बिल्कुल नहीं आता, लेकिन वैसे हम मान के चलते हैं 1 से 2 नंबर लगभग बायो के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। डिजीज वगैरह कभी पूछ लेगा, कभी विटामिन पूछ लेगा, कोई श्योर नहीं है कि आएगा ही आएगा, ठीक है। जीके की अगर बात करेंगे, जीके मतलब जो स्टैटिक पोर्शन होता है तो 0 से 1 नंबर। अब देखिए हिस्ट्री की बात करें तो 0 से 2 नंबर क्वेश्चन आते हैं, और हिस्ट्री में अगर आप बात करेंगे तो हिस्ट्री में से एंसेंट, मिडिवल, मॉडर्न, मॉडर्न के ज़्यादा आते हैं, एंसेंट के कम आने के चांसेस रहते हैं, ठीक है। मिडिवल से एक ही बार आया ही है तो उसको छोड़ ही दीजिए, एंसेंट से भी एक ही बार आया तो मॉडर्न को कायदे से कवर करिए, अगर आपने कवर किया है तो ठीक है, नहीं कवर किया है तो मत इसके चक्कर में पड़िएगा। इकोनॉमिक्स, इन्वायरमेंट आदि की अगर बात करें तो ये सब करंट अफेयर से रिलेटेड आते हैं, तो करंट अफेयर्स में ही इसको डिस्कस करिएगा, यहाँ से ना पढ़ने की कोशिश करिएगा। तो आपको पढ़ना क्या क्या है देखिए, पॉलिटी में जितने सेक्शन मैंने बताया ये पढ़ने हैं, पॉलिटी पढ़ना है और करंट अफेयर्स पढ़ना है, और इसके बाद पूरी दुनिया भूल जानी है। किसी भी मटेरियल के चक्कर में मत पड़िएगा। अगर कोई भी चैनल वाला, कोई भी यूट्यूब चैनल का पर्सन आपको कोई भी कंटेंट फॉरवर्ड करे उसको मत देखिएगा। अगर मॉक्स लगा रहे हैं तो मॉक्स में जो आपको मिलते हैं करंट अफेयर्स उतना ही बहुत है, मोर देन इनफ है, मतलब उतने ही जीएस के चीज़ें, ठीक है, उतने ही जीएस की चीज़ें देखिए। करंट अफेयर्स आपको पढ़ने हैं, ठीक है, करंट अफेयर्स आपको नहीं छोड़ना, करंट अफेयर्स आप पढ़िए, पॉलिटी इतने ही पढ़िए, और बाकी का जो जी, जीएस का पोर्शन है वो सब पढ़ने के चक्कर में मत पढ़िए। जो आपको मिल जाए सामने कहीं मिल जा रहा है उसको देख लीजिए, अलग बात है, ठीक है, अलग से टाइम मत स्पेंड करिएगा इस पर, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं time division. Yes it is possible, seven days में क्रैक करना बहुत ज़्यादा पॉसिबल है, और सेवन डेज क्या उससे ज़्यादा आपके पास समय है। तो इवन ये वीडियो अगर आप दो चार दिन बाद भी, एक दो दिन बाद भी देख रहे हैं तो भी आपके लिए बेनिफिशियल है, देख लीजिएगा पूरा। और ये पॉसिबल है अगर आप आठ से बारह घंटे लगभग पढ़ें, और मिनिमम समझ लीजिए इतने घंटे आपके दिन में देने होंगे, ठीक है। सात से नौ दिन की ये स्ट्रेटजी होगी अगर आप फॉलो करेंगे, मैं भरोसा दिलाता हूँ हो जाएगा। और ध्यान रखें, पढ़ाई अगर आप आठ से बारह घंटे कर रहे हैं, इसका मतलब ये है कि आप पूरे के पूरे बुक के कीड़े बनने वाले हैं। तो ध्यान रखें, आपको सेहत का ध्यान रखना है। That means आपको डाइट में, आपको डाइट में बहुत ज़्यादा बलगर चीज़ें, बल्कि चीज़ें नहीं खानी है। आपको क्या खाना है ध्यान रखें तो एलमंड्स ज़रूर खाएं। अगर आप फिश ऑयल खाते हो, यानी ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स के सोर्सेज खाते हो तो ठीक है, खाते रहिएगा उसको। मिल्क एक ग्लास शाम को सोने के पहले ज़रूर पिएं, ठीक है, एक ग्लास मिल्क ज़रूर पिएं। डाइट जो हो फाइब्रस लें, ज़्यादा पेट भर के खाना ना खाएं, नहीं तो नींद आएगी।
हल्का खाना खाएं लेकिन ज़ही खाना खाएं, ठीक है। अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो अंडे अपने दैनिक आहार में दो अंडे ज़रूर साबित शामिल करें। ज़्यादा अंडे खाने के चक्कर न पड़े, पेट खराब हो जाएगा क्योंकि आप वर्क ज़्यादा करने वाले हो, पाचन शक्ति गड़बड़ होने वाली है, ठीक है। तो आपको अपने साथ में ड्राई फ्रूट शामिल करने हैं, ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स के सोर्सेज आपको यूज़ करने से, आलमंड्स के साथ साथ में जैसे आप वॉलनट्स की बात कर लीजिए, है ना, या फिर ध्यान रखें omega three fatty acid fish oil capsules भी आते हैं और ठंडियों में खाए जाते हैं, अगर खा सकें, आंखें, आंखों की रोशनी तेज हो जाती है, दिमाग बढ़ जाता है, इससे मेमोरी पावर बढ़ जाती है। ध्यान रखें omega three fatty oil fatty acid से। और ये सी कॉड लीवर ऑयल करके एक छोटा सा डिब्बी आती है और ये बहुत फेमस होती है, जब भी आंखों में पेन होता है डॉक्टर सबसे पहले यही देता है। और ये पूरी तरीके से आयुर्वेदिक समझो इसको, इसका कोई साइड इफेक्ट इफेक्ट नहीं है, तो आप ले सकते हैं। सी कॉड लीवर ऑयल अगर आप लेंगे तो ये सस्ता पड़ेगा। बाकी एमवे की अगर बात करें, एमबी की बात करें, उन सबके अगर आप प्रोडक्ट लेने जाएंगे या फिर न्यूट्री न्यूट्रोलाइट के प्रोडक्ट लेंगे तो महंगे पड़ जाएंगे, हज़ार बारह सौ से ऊपर पड़ जाएंगे। ये दो ढाई सौ में आपको मिल जाएगा सी कॉड लीवर ऑयल। तो आप एक गोली दैनिक रूप से आप ले सकते हैं, थोड़ा सा ब्रेन शार्प रहेगा, दस दिन की ही तो बात है, थोड़ा सा ब्रेन शार्प रहेगा, आंखों में ब्राइटनेस रहेगी, चश्मा नहीं लगाना पड़ेगा, ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी पड़ेगी, आंखें ढल ढल नहीं लगेंगी, ठीक है। और आहार पे पूरा ध्यान दें, यानी जो भी खाएं फाइब्रस खाएं, ठीक है, बहुत ज़्यादा तैलीय चीज़ें खाने के चक्कर में ना पड़ें। इसी समय से ध्यान रखें, पिज़्ज़ा और बर्गर आपको नहीं खाने हैं, ठीक है, क्लियर, छोड़ दीजिए। इधर आइए, डेली आपको क्या करना है, करंट अफेयर्स मिनिमम एक घंटे पढ़ने हैं, एप्टीट्यूड एक घंटा आपको मिनिमम लगाना है, अलग से लगाना है, ठीक है। जैसे हमने छह टॉपिक एप्टीट्यूड में बताए जो इंपॉर्टेंट हैं, तो छह टॉपिक छह दिन में एक एक करके लगाएंगे, और मॉक जब शाम को देंगे तो उसमें सारे टॉपिक्स को मिला करके देंगे, ठीक है। physics दो से तीन घंटे डेली देने हैं, हम तो प्रयास करेंगे कि आप तीन घंटे दें, मैथ्स तीन घंटे दें। और ध्यान रखें अगर physics सुबह में पढ़ रहे हैं तो मैथ्स शाम में पढ़िएगा। टेक्निकल सेक्शन की बात करें, दोनों टेक सेक्शन हैं, तो टेक सेक्शन में ध्यान रखें ये एक सुबह पढ़िए तो शाम पढ़िए, क्योंकि दोनों थोड़े बल्कि हैं। बाकी जो सेक्शंस हैं नॉन टेक वाले वो मनोरंजन वाले हैं, एंटरटेनिंग हैं, तो उसको आप कभी पढ़ सकते हैं, डल लग रहा है दिमाग पढ़ सकते हैं। लेकिन physics और मैथ जो है ये इसी टाइम पढ़िए। सुबह के टाइम में आप क्या करें, सुबह के टाइम में आप क्या करें, physics पढ़ लें, शाम के टाइम में मैथ पढ़ें। physics सुबह इसलिए पढ़ें क्योंकि सुबह जागे हुए हैं, शाम को physics पढ़ेंगे नींद आएगी, और अगर मैथ्स लगाएंगे तो नींद नहीं आएगी, तो शाम में मैथ्स लंबा खींच सकते हैं। तो ध्यान रखें सुबह में आप इसको मॉर्निंग में रख लें और इसको इवनिंग में रख लें। और उसके बाद में सी ए, एप्टी और रीजनिंग और इंग्लिश की अगर बात करें तो ध्यान रखें कि इसको आपको एक आधे आधे घंटे इंग्लिश और रीजनिंग तो नहीं, इंग्लिश को आप चाहें तो आधे से एक घंटे भी दे सकते हैं अगर ग्रामर भी कवर करें तो। हम तो प्रयास करेंगे कि ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करिएगा, मॉक्स भर से काम चलाइए, जो चीज़ें हम कंटेंट आपको ग्रुप में देंगे उतना ही पढ़ लीजिए। बाकी अगर मुझे कोई कंटेंट आप लोगों का ही भेजा हुआ अच्छा लगेगा तो मैं उसको चैनल में पोस्ट कर दूंगा, ठीक है। ज़्यादा मटेरियल के चक्कर में अब ना पढ़िएगा, नहीं तो आप कहीं के नहीं रह जाएंगे। जो आपने पढ़ रखा है वही पढ़िएगा, एक्स्ट्रा आप अगर चक्कर में पढ़ेंगे तो कुछ नहीं होने वाला है।
मॉक टेस्ट की बात करें, ये आपको दो घंटे डेली एक मॉक टेस्ट देना है। अब मॉक टेस्ट की बात कर लें कि कौन सा मॉक टेस्ट बेटर है, कौन सा दिया जाए, ठीक है। सबसे पहले ध्यान रखें कि हमारे हमारी बात अलग है कि हमसे अगर कोई पर्सनली अगर इरिटेट होता हो तो अलग बात है, वो अपनी अलग कैरेक्टर होगा ही, लेकिन अगर वो पर्सन अच्छा है तो जिस चीज़ के लिए उसको मैं अप्रिशिएट करूँगा। यानी कि प्रशांत चतुर्वेदी सर, हालांकि वो बड़े नाराज़ हैं हमसे और हमारे ऊपर उन्होंने एक वीडियो भी बना रखा है कि ये बरगला रहे हैं बच्चों को ऐसा करके, फिर कोई बात नहीं, प्रशांत चतुर्वेदी सर का जो मॉक टेस्ट है वो बेटर है जहां तक मुझे लगा। तो मॉक टेस्ट आप प्रशांत सर के आप ले सकते हैं टॉप पे प्रायोरिटी पे। सेकंड प्रायोरिटी पे आप रखें टेक्स्ट बुक को। किसको रखें? टेक्स्ट बुक को। टेक्स्ट बुक का क्या है कि कुछ चीज़ें इन्होंने आउट ऑफ द सिलेबस दे रखी है, इसलिए मैं इसको प्रेफर नहीं करता हूं। लेकिन फिर भी इससे क्या होगा, आपका कॉन्फिडेंस बूस्टअप होता है, नंबर अच्छे स्कोर होंगे, तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आएगा। और लास्ट डेज में आप प्रशांत सर के एक दो मॉक्स लगा लीजिएगा, ठीक है। थर्ड नंबर पे आप कह दें, थर्ड नंबर पे कहें तो ग्रेड अप का, ठीक है, ग्रेड अप। फोर्थ नंबर पे कहें तो अड्डा की बात कर लें। और बाकी एक सौरभ सर करके हैं, ATC हैं ऑलरेडी, वो पहले से शायद, I am not so sure about this, लेकिन उनका एक मॉक किसी ने हमको भेजा था तो हमने देखा वो अच्छा था, ठीक है, मॉक अच्छा था उनका, तो आप उसको भी लगा सकते हैं। बशर्ते उसमें क्या था, बहुत उन्होंने पेपर को बहुत बढ़िया बनाने के चक्कर में इतना टफ क्वेश्चन डाल दिए हैं <laughs> कि उससे आपका मोरल डाउन हो जाएगा, तो इसको प्रयास करिएगा उनका ना लेने का। तो आप ध्यान रखें, प्रशांत सर का आप ले सकते हैं, अगर नहीं मिल रहा तो टेक्स्ट बुक अगर आप दे रहे हैं, हमारे हिसाब से सबसे बेटर यही है, बेस्ट यही है कि आप टेक्स्ट बुक ही दें मौके पर। कुछ चीज़ें जाहिर सी बात उनके आउट ऑफ सिलेबस हैं, लेकिन उससे फायदा ये होगा कि आपको कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा, आप नंबर अच्छे स्कोर कर पाएंगे इनके टेस्ट सीरीज में, ठीक है। टेक्निकल सेक्शन में कुछ पोर्शन के छोड़ दीजिएगा, जैसे अगर बहुत टिपिकल सवाल ही डाल रहे हो कोई और आपको लग रहा हो कि लग नहीं रहा है तो उसको छोड़ दीजिएगा, वो आएगा भी नहीं, ठीक है, क्योंकि टेक्स्ट बुक वाले हैं, कहीं कहीं अगर ईजी करते हैं तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा बढ़ा भी देते हैं, ठीक है। ग्रेड अप की अगर बात करें तो grade up on an average अगर आउट ऑफ फाइव हमको रेटिंग देगी देनी होगी तो मैं थ्री के आसपास में रेटिंग दूंगा। अच्छे हैं इनके भी, आप अगर ले चुके हैं तो बेटर है, कोई दिक्कत नहीं है, आप ले सकते हैं, ठीक है। बस थोड़ा सा हमको क्वेश्चन का अरेंजमेंट और सीक्वेंसिंग हमको समझ में नहीं आया कि किस हिसाब से उन्होंने सीक्वेंसिंग किया है। कुछ एक दो सेट हमें अच्छे लगे, एक मॉक अच्छा लगा और बाकी दो मॉक्स तो हमको अजीब से लगे, हम समझ नहीं पाए उसको। खैर अड्डा की अगर बात करेंगे तो वहाँ के भी मैंने वैसे देखे नहीं उनके, मैं नहीं बता सकता हूँ, लेकिन हमें जहाँ तक आइडिया लगा, जैसा कि बच्चे लगा रहे हैं, जिस हिसाब से वो स्कोर कर रहे हैं, उस हिसाब से हमें लगा कि ठीक ठाक है वो, लगभग साठ पैंसठ नंबर बच्चे स्कोर कर रहे हैं तो ठीक ठाक है, मैं मान सकता हूँ। तो ध्यान रखें, आप टेक्स्ट बुक के साथ में जा सकते हैं, you can go with it now. एक मॉक मैं लास्ट में आपको दूंगा, फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा, ठीक है, मैं एक क्वेश्चन अरेंज करके दूंगा, उसको आप जरूर लगाइएगा। कुछ एमसीक्यूज, कुछ एमसीक्यूज मैं डेली आपको देता रहूंगा, कुछ एमसीक्यूज मैं आपको डेली देता रहूंगा, ठीक है, टॉपिक वाइज दूंगा मैं आपको, और वो भी इसके श्रीवास्तवा के ही हैं, वो सारे लगा लीजिएगा, उसी में से क्वेश्चन आपके फंसेंगे, ठीक है। आगे देखिए, make brief note of if not made already. अगर आपने पहले से नहीं बनाया है तो अब एक ब्रीफ नोट बनाते रहिए, जो ही पढ़िए शॉर्ट में लिखिए, यानी फॉर्मूला वगैरह लिख लीजिए, मोटे मोटे कॉन्सेप्ट्स लिख लीजिए। प्रयास करिए कि हर टॉपिक एक या दो पेज में आपका कवर हो जाए, एक पेज से ज़्यादा नहीं, बहुत हो जाए दो पेज हो जाए, इससे ज़्यादा का नोट नहीं होना चाहिए। छोटा लिख लीजिए अलग बात है, लेकिन दो पेज से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। बहुत ज़्यादा बल्कि नोट नहीं चाहिए, ऐसा चाहिए कि एक ही नज़र में आपको सबको दिख जाए। और सोने से पहले एक बार सामने रखिए और ऐसे फिर रख दीजिए, खाली आपको फोटो खींचना उसका, पढ़ना नहीं है, खाली फोटो खींचना डेली।
पढ़ सकते हैं तो पढ़ लीजिए अगर टाइम बच रहा है, अदरवाइज ऐसे देखिए सबकॉन्शियसली वो फीड होता रहता है, ध्यान रखें। एग्जाम में तुक्के भी लगते हैं, सही लगते हैं। अगर आपने पढ़ रखे हैं सबकॉन्शियसली तुक्का भी सही लगता है, तो इसीलिए देखिएगा ज़रूर उसको, ठीक है। अगर आप एम्प्लॉयड हैं या जॉब में हैं तो टेंशन ले लीजिए, टेंशन ना लीजिए, ठीक है। ध्यान रखें अब आपको सात दिन की लीव लेने की टाइम है, आप सात या आठ दिन की आप एक छुट्टी ले लीजिए और उसके बाद में पढ़ लीजिए। अगर आपने पहले से पढ़ा रख, देखो यहाँ पे हमने रख दिया ना लीव, लीव आप या तो टेक लीव या फिर लीव इट, सीधी बात है। दूसरी बात, अगर आपने पहले से पढ़ रखा है, कुछ आप कवर कर चुके हैं, अगर आपने सोचा होगा एग्जाम देंगे तो जाहिर सी बात है पहले से आपने काफ़ी चीज़ें पढ़ रखी है, तो अगर आपने पहले से पढ़ रखी है आधी चीज़ें तो जाहिर सी बात थोड़ा सा आप अपने आप को पाँच से छः घंटे अगर डेली दे पा रहे हैं, पाँच घंटे भी दे दे रहे हैं, तो चांसेस अच्छे खासे बन जाते हैं, ठीक है। तो आपके भी चांसेस अच्छे बन जाएंगे अगर आप एम्प्लॉयड या जॉब हैं। लेकिन अगर आपने पहले से कभी नहीं पढ़ रखा है, लीव आपको मिल नहीं रही है, तो सीधी बात आप छोड़ दीजिए, परेशान ना होइए, कोई फ़ायदा नहीं है ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन पालने का। डेली आप इतना पढ़ पढ़ के परेशान हो जाएंगे, ठीक है, क्योंकि सात दिन में हमें नहीं लगता कि एक वर्किंग पर्सन कर सकता है, फिजिबल नहीं है। फिजिबल तो किसी के लिए नहीं था, लेकिन हमने बहुत सेलेक्टेड दे करके फिजिबल बनाया है, तो जाहिर सी बात है इसको ध्यान रखें। फॉर्मूला नोट्स बनाएं क्विक रिवीजन के लिए। क्विक रिवीजन के लिए क्या करें, फॉर्मूला नोट्स बनाएं। जैसे हम आपको बता दें, जैसे हम आपको बता दें, जैसे रिलेटिविस्टिक, रिलेटिविस्टिक मैकेनिक्स की बात करें तो देखो, जैसे इसमें मैं यहाँ नेक्स्ट लेक्चर लग रहा हूँ, जैसे मैं रिलेटिव मैकेनिक्स का मैं पूरा प्रयास कर रहा हूँ आपको कि एक ही पेज में सारे निपटाने की। देखो सबसे पहले तीन तरह के इक्वेशंस थे, कौन से थे? सबसे पहले जैसे L equals to L naught root of one minus V square upon C square, ठीक है। दूसरी इक्वेशन की बात करें तो दूसरा इक्वेशन क्या था, टाइम का इक्वेशन था, तो T equal to T naught upon root of one minus V square upon C square. चौथा इक्वेशन जो था वो था मास का, और m equals to M naught root of one minus V square upon C square. तीन इक्वेशन थे ये। इसके बाद वेलोसिटी एडिशन का फॉर्मूला था, that is v plus u upon one plus u v by C square. ये इतने फॉर्मूले थे। लास्ट में एक फॉर्मूला था, टोटल एनर्जी जो होती है होती है kinetic energy plus rest mass energy, यानी एम नॉट सी स्क्वायर, ठीक है। एक फॉर्मूला और आपका था, अगर आप ध्यान दें E equals to M C square या M minus M naught C square, यही काइनेटिक एनर्जी को कन्वर्ट करके, यानी इसको A M C square M naught C square, तो काइनेटिक एनर्जी यहाँ से आ जाएगी। तो यहाँ से मास डीके और काइनेटिक एनर्जी दोनों निकल जाती है। हमने चैनल में इसको पोस्ट भी किया था एक क्वेश्चन शायद इस पर, ठीक है। अब देखिए, अगर मान लीजिए आपको लेंथ और ये दोनों दी हुई हैं, आपको सिर्फ वेलोसिटी पूछ रहा है, तो वेलोसिटी के लिए पूरा फॉर्मूला लगाने की जरूरत नहीं है। वेलोसिटी याद कर लीजिए, we by सी जो होगा, जो यहाँ पे फॉर्मूला है उसमें देखो कौन बड़ा आएगा, देखो ये छोटा आएगा ना, जो छोटा है वो नीचे वो ऊपर रहेगा, बड़ा वाला नीचे रहेगा। That means root of one minus L छोटा है, एल क्या है, छोटा आया है ना, तो छोटा ऊपर रहेगा, बड़ा नीचे रहेगा, एल अपॉन एल नॉट का होल स्क्वायर।
ऐसे ही v by C equals to अगर टाइम की बात करेंगे तो root of one minus T naught upon T, क्योंकि बड़ा आएगा तो ये वाला फॉर्मूला बन जाएगा। ऐसे ही अगर अगली बात करें मास के टर्म में तो v by C equal to अगर मास दिया हुआ है आपको वेलोसिटी निकालनी है तो हो जाएगा m बड़ा आएगा तो m नीचे रहेगा, m नॉट ऊपर रहेगा, सी स्क्वायर। ठीक है, ये इतने फॉर्मूले देखो, बस इतने फॉर्मूले आपको लर्न करने थे, बहुत ज़्यादा तामझाम करना नहीं था। एक और होता है काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला, के इक्वल टू होता है P square upon two M. ठीक है, इसको भी आप लर्न कर लीजिए। बेसिक अगर फॉर्मूले की बात कर लें, इसे वर्क क्या होता है, पावर क्या होता है, फोर्स क्या होता है, तो बेसिक की बात हो गई। नॉर्मली जो रिलेटिव, रिलेटिव मैकेनिक्स में है वो इतनी ही है। तो इस तरह से फॉर्मूले बनाएं, इस तरह से आप क्या करें, फॉर्मूले का एक छोटा सा पेज बनाएं, उसमें सारे लिख लें। जैसे अभी हम लोग ऑप्टिक्स पढ़ रहे हैं, ऑप्टिक्स में अगर बात करेंगे तो ऑप्टिक्स में जैसे अभी तक हम लोगों ने क्या पढ़ रखा है, फेज डिफरेंस और पाथ डिफरेंस में रिलेशन हम लोगों ने देख लिया है कि शिफ्ट कैसे होते हैं, विड्थ ऑफ फ्रिंज क्या होता है, इंटेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, मैक्सिमम इंटेंसिटी क्या होती है, A plus A one plus A two का होल स्क्वायर, ऐसे करके हम लोगों ने मैक्सिमम इंटेंसिटी पढ़ा, मिनिमम इंटेंसिटी पढ़ा। ऐसे करके ऑप्टिक्स में इंटरफेरेंस में आपके टोटल मिला जुला के ग्यारह फॉर्मूले बनेंगे। ईजी है, रटना नहीं है, बस आप लगा लीजिए ताकि आपके सामने जब बार पढ़ते रहेंगे तो सबकॉन्शियसली फीड रहेंगे। ठीक है, नहीं तो आपको लगेगा याद है पर एग्जाम में याद नहीं आएगा। और रोज़ सामने अगर आपके पढ़ेंगे, पेपर बनाइए और फिर पेपर को दीवार पे चिपका दीजिए, सामने रोज़ एक बार देखिए, दर्शन करिए सुबह सुबह जब पूजा करने उठिए, तो उससे क्या होगा, सबकॉन्शियसली फीड रहेगा, एग्जाम में याद रहेगा, भूलेगा नहीं, अदरवाइज भूल जाते हैं। ठीक है, तो हमें लगता है कि मैं आप लोग को काफ़ी कुछ समझा पाया हूँ, तो आप हमारे साथ बने रहे, थैंक यू सो मच। और हमें लगता है अगर आप स्ट्रेटजी फॉलो कर लेंगे जितनी मैंने दी है तो ये मोर देन इनफ है, और सात दिन हमारे हिसाब से बेटर हैं आपके लिए, आप एक एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हैं। ठीक है, तो अभी आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच। हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम लोग और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो आपके साथ में शेयर कर सकें। लाइव क्लास लेंगे टाइम बचेगा, ठीक है, तो लाइव लेंगे तो सारे न्यूमेरिकल भी डिस्कस करना शुरू करेंगे, तो सब्सक्राइबर बढ़ाने की कोशिश करें। हाँ, एक लोग ज़्यादा सब्सक्राइब करने की अलग अलग आईडीज कोशिश ना करें क्योंकि वो गायब हो जाता है चौबीस घंटे बाद। ठीक है, तो लोगों से और ज़रूरतमंद लोगों से करवाएं, ऐसे नहीं फर्जी किसी से भी सब्सक्राइब करवा दिया, इसको काम नहीं है, इसको काम है उससे करवाएं। अगर आप हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप अवश्य ही सब्सक्राइब कर लें please, and thank you so much for watching us. Exam आप हमारे साथ में CAREER WAVE देखते रहें। Thank you, bye bye.